Hello students, welcome back. मैं आतिफ आरफी एक बार फिर हाजिर हूं आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए आपकी अगली वीडियो के साथ। लेकिन अगर आप हमारे चैनल के लिए नए हैं और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। डियर स्टूडेंट्स, आपके इस चैप्टर का नाम इफ है। ये 50 Marks के इंग्लिश का के पोएट्री सेक्शन का चौथा चैप्टर है जिसे रुडयार्ड किपलिंग किपलिंग ने लिखा है। ये इंग्लिश के एक बहुत बड़े नॉवेलिस्ट थे, साइंस फिक्शन राइटर भी थे और एक बड़ी फेमस मूवी है और नॉवेल भी है उनकी जिसका नाम जंगल बुक है, <clears throat> जिसका मेन कैरेक्टर मोगली है, उन्होंने लिखा है। चले आते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है if has been composed by, यानी इनकी ये जो पोएम है, जो चैप्टर है इफ, उसको लिखा किसने है। आपके सामने ऑप्शंस हैं Rupert Brooke, W B Yeats, Rudyard Kipling या फिर वॉल्टर डी ला मैर। तो मैं आपको बता दूं कि इसे लिखा है रुडयार्ड किपलिंग ने। Option C is the correct option, जो कि आप जानते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है Rudyard Kipling was born in, यानी रुडयार्ड किपलिंग का जन्म कहाँ हुआ था? बॉम्बे, लंदन, शिकागो, मैनचेस्टर। तो मैं आपको बता दूं कि इनकी पैदाइश बॉम्बे में हुई थी। उस वक्त नाम बॉम्बे था, अभी मुंबई है। आ, ये बॉम्बे में पैदा हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है he was educated in, उनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ हुई थी, उनकी तालीम कहाँ हुई थी? अमेरिका, इंग्लैंड, जापान या स्विट्जरलैंड। तो मैं आपको बता दूं कि उनकी एजुकेशन इंग्लैंड में हुई थी। He was born in Bombay but he was educated in England and he spent a large part of his life there. उनकी पैदाइश बॉम्बे में हुई लेकिन इंग्लैंड में उनकी पढ़ाई लिखाई हुई, जहां उन्होंने अपनी जिंदगी का एक लंबा अरसा बिताया। अगला क्वेश्चन है Rudyard Kipling was awarded Nobel Prize in, और रुडयार्ड किपलिंग को नोबेल प्राइज कब मिला था? नाइनटीन ज़ीरो फाइव में, सिक्स में, सेवन में या एट में? तो मैं आपको बता दूं कि उनको नोबेल प्राइज मिला था नाइनटीन ज़ीरो सेवन में और उस समय के सबसे कम उम्र के नोबेल प्राइज विनर भी थे। आ, मैं आपको बता दूं कि नोबेल प्राइज उस वक्त पांच फील्ड में ही दिया जाता था, इनको स्पेशली लिटरेचर के लिए दिया गया था। अगला क्वेश्चन है when all men doubt what then Rudyard Kipling suggest his son, यानी जब हर कोई शक करने लगे उस केस में रुडयार्ड किपलिंग अपने बेटे को क्या मशवरा देते हैं? कहते हैं डाउट बैक, तुम भी उस पर शक करो, इग्नोर देम, उनको इग्नोर कर दो, या चेंज हिमसेल्फ, या फिर खुद को चेंज कर दो, या ट्रस्ट हिमसेल्फ, या फिर अपने आप में यकीन पैदा करो। तो रुडयार्ड किपलिंग एक्चुअली if जो है ना, ये एक पीस ऑफ इंस्ट्रक्शन है जो एक बाप अपने बेटे को देता है और कहता है, रुडयार्ड किपलिंग अपने बेटे को इंस्ट्रक्शन देते हैं, वो कहते हैं अपने बेटे से, और being hated don't give way to hating, सॉरी यहाँ पे सॉरी यहाँ पे डाउट करने की बात है, तो डाउट पे वो कहते हैं अपने बेटे को if you can trust yourself when all men doubt you but make allowance for their doubting too। मतलब कहने का ये है कि जब दूसरे तुम पर शक करने लगे तो फिर तुम अपने आप का जो एतमाद है तुम उसको डगमगाओ नहीं, बल्कि तुम जो है अपने आप में एक विश्वास पैदा करो। ये खुद को ये कहते हैं ट्रस्ट योरसेल्फ, अपने बेटे को ये एडवाइस देते हैं। अगला क्वेश्चन है, in the poem If the poet is addressing to। मैं आपको बता दूं कि जो एड्रेस का वर्ड है ना, ये नाउन भी और वर्ब भी। एड्रेस का मतलब पता, तब नाउन है, और एड्रेस का मतलब होता है संबोधित करना। यहाँ पे ये वर्ब है, <clears throat> यानी हम किससे मुखातिब हो रहे हैं। तो जो पोएम if है ना, इसमें पोएट किसको एड्रेस कर रहा है, किससे संबोधित कर रहा है, किसको संबोधित कर रहा है, अपनी बीवी को, अपने देश के लोगों को, अपने भाई को या अपने बेटे को। तो मैंने आपसे पहले ही कहा पोएट अपने बेटे को इंस्ट्रक्ट कर रहा है, he is advising, he is suggesting his son. The next question, if is a piece of dash, यानी इफ जो है वो क्या है, लव, प्रेम की बात है इसमें, वो पीस है, या फिर कंपैशन, या फिर उसके प्रति स्नेह है, हेल्प, मदद, या फिर इंस्ट्रक्शन। तो that is a piece of instruction. If is a piece of instruction from a father to his son. The next question, Rudyard Kipling was born in, ये बॉम्बे में तो पैदा हुए, मैंने आपको बता दिया, लेकिन वो कौन सा ईयर था, तो वो ईयर था अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में रुडयार्ड किपलिंग की पैदाइश बॉम्बे में हुई थी। The next question, triumph and disaster are called, यानी जो ट्रायम्फ हैं या डिजास्टर हैं ये क्या हैं, जिसे पोइट कहते हैं, ये राक्षस हैं, गुड एंड बैड एस्पेक्ट्स हैं, अच्छे और बुरे पहलू हैं, ये जीत और ये हार, ये ऐसा समझे आप इसको, या एब्सर्ड या फिर ये बेतुकी चीजें हैं, या इम्पोस्टर्स। तो इम्पोस्टर्स कहते हैं एक ऐसा पर्सन जो प्रिटेंड करता है जो वो नहीं है। तो ये दोनों एक चीटर्स हैं, फ्रॉड हैं, इस तरह का पोइट कहते हैं। The next question, Rudyard Kipling passed away, यानी उनका देहांत, उनकी मृत्यु कब हुई थी? Thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, यानी nineteen thirty three, thirty four, thirty five, thirty six. तो उनका देहांत हुआ था नाइनटीन थर्टी सिक्स में। अठारह सौ पैंसठ में पैदा हुए, उन्नीस सौ छत्तीस में इनकी डेथ हुई, और एक चीज और, उन्नीस सौ सात में इनको नोबेल प्राइज मिला था। बॉम्बे में पैदा हुए, इंग्लैंड में एजुकेशन हुई। The next question, if is the perfect example of, if in the not, यहाँ पे इज होगा, if is the perfect example of a dash poem, यानी इफ किस तरह की पोएम का एक परफेक्ट एग्जाम्पल है। लव पोएम जिसमें प्यार की बातें हैं, पैट्रियटिक ये एक देशभक्ति वाली पोएम है। पेसिमिज्म ये कनूतियत, निराशावाद वाली पोएम है, या डिडैक्टिक या फिर ये शिक्षाप्रद पोएम है जिसमें एजुकेशन है की बातें हैं, जिसमें कुछ शिक्षा कोई तालीम दी गई है। अगला क्वेश्चन है, if you can trust yourself when all men doubt you, that is a is a famous line from, यानी तुम खुद पे तब यकीन कर सको जब सारी दुनिया तुम पर डाउट करती है, तुम पर शक करती है, तब भी तुम्हारा जो एतमाद है, कॉन्फिडेंस है, वो डावाडोल नहीं हो। ये एक फेमस लाइन है, कौन से पोएम से है? The daffodil से है, एटलस ट्रॉप से, इफ से है, या the soldier से है? You already know कि ये इफ से है। अगला question, according to the poem, poem के अकॉर्डिंग या फिर पोएट के according, what should we do with those who hate us, हमें क्या करना चाहिए उनके साथ जो हमसे नफरत करते हैं। We should hate back, हम उनसे वापस नफरत करें। We should not give way to hate, हम उन्हें नफरत करने का मौका ना दें। We should love them, हम उनसे मोहब्बत करें। We should not love them, हम उनसे मोहब्बत ना करें। तो देख लें, पोएम की पूरी पीसी मैंने आपके सामने रख दिया है। यहाँ पे कौन सी बात हो रही है, हेट करने की बात हो रही है ना, ये पूरी पोएम है आपके सामने, देख लें ये हेट कहाँ पे है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये हेट है। और being hated, don't give way to hating, we should not give way to hate. जब कोई हमसे नफरत करे तो उन्हें नफरत करने का मौका ना दें। अगला क्वेश्चन है, who are called imposters, imposter हम किसे कहते हैं? वन who is skilled, यहाँ पे हु का वर्ड छूट गया है, टाइपिंग में मिस हो गया है। वन who is skilled, वो जो बड़ा दक्ष है, it means के कुशल, निपुण, तेज है। One who pretends to be someone else in order to deceive, जो किसी को धोखा देने के लिए, डिसीव कहते हैं धोखा देना, इन ऑर्डर टू के लिए किसी को धोखा देने की वजह से प्रिटेंड करना कि वो वही है हालांकि वो वो नहीं होता। It means अपने चेहरे को बदल के सामने वाले के सामने आना, किसी के सामने आना। One who has no money, जिसके पास पैसे नहीं हो उसको हम इंपोस्टर कहते हैं, या वन who is foolish, वो जो बेवकूफ है उसको इंपोस्टर कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये देख लें, one who pretends to be someone else in order to deceive, they are called imposters. इसको देखें ये है कौन और इसका चेहरा देखें आप, उसको हम इंपोस्टर कहते हैं। The next question and the last one, it is knave, means यहाँ पे के साइलेंट है। What is the meaning of knave? Popular, wise, fraud, brave. तो मैं आपको बता दूं कि knave का मतलब होता है fraud. That's all students. Thank you very much. Thanks for watching. Atif Aarfi. Please like, share, comment and subscribe.